नीती वचन 31 अध्याई 10 से 20 तक भली पत्नी कौन पास सकता है क्योंकि उसका मुल्य मुंगो से भी बहुत अधिक है उसके पती के मन में उसके प्रति विश्वास है और उससे लाब की घटी नहीं होती वो अपने जीवन के सारे दिनों में उससे बुरा नहीं वरन भला ही वहवार करती है वो ऊन और सन डूं डूंड कर अपने हाथों से प्रसनता के साथ काम करती है वो व्यापार के जहाजों के समान अपनी भोजन वस्तुए दूर से मंगवाती है वो रात ही को उठ बैठती है और अपने गराने को भोजन खिलाती है और अपनी दासियों को अलग-अलग काम देती है वो किसी खेत के विशे में सोच विचार करती है और उसे मोल ले लेती है और अपने परिश्रम के फल से दाख की बारी लगाती है वह अपनी कटी को बल के फेंटे से घस्ती है और अपनी बाहो को दृड बनाती है वह परक लेती है कि मेरा व्यापार लाब धायक है रात को उसका दिया नहीं बुझता वह अटेरन में हाथ लगाती है और चर्खा पकड़ती है वह दीन के लिए मुट्टी खोलती है और दरिद्र को संभालने के लिए हाथ बढ़ाती है प्रकाशित वाक्य अठरा अध्या एक से सत्रा तक इसके बाद मैंने एक स्वर्ग दूत को स्वर्ग से उतरते देखा जिसे बड़ा अधिकार प्राप्त था और पृत्वी उसके तेज से चमक उठी उसने उंचे शब्द से पुकार कर कहा गिर गया बड़ा बैबिलोन गि वदुष्ट आत्माओं का निवास और हरेक अशुद आत्मा का अड़ा और हरेक अशुद और गुनित पक्षी का अड़ा हो गया क्योंकि उसके व्यविचार की भयानक मदीरा के कारण सब जातिया गिर गई है और पृत्वी के राजाओं ने उसके साथ व्यविचार किया ह और पृत्वी के व्यापारी उसके सुख विलास की भाधायत के कारण धनवान हुए हैं फिर मैंने स्वर्ग से एक और शब्द सुना हे मेरे लोगो उसमें से निकल आओ कि तुम उसके पापों में भागी न हो और उसकी विपतियों में से कोई तुम पर आना पड़े क्यों और उसके कामों के अनुसार उसे दो गुना बदला दो जिस कर्टोरे में उसने भढ़ दिया था उसी में उसके लिए दो गुना भढ़ दो जितनी उसने अपनी बढ़ाई की और सुख विलास किया उतनी उसको पीड़ा और शौक दो क्योंकि वह अपने मन में कहती है मैं र प्रत्वी के राजा जिन्होंने उसके साथ विचार और सुख विलास किया जब उसके जलने का दुआ देखेंगे तो उसके लिए रोएंगे और चाती पीटेंगे उसकी पीडा के डर के मारे वे बड़ी दूर खड़े होकर कहेंगे हे बड़े नगर बैबिलोन हे दृड नगर हाई हाई गड़ी बर में ही तुझे दंड मिल गया है प्रत्वे के व्यापारे उसके लिए रोएंगे और कलपेंगे क्योंकि अब कोई उनका माल मोल न लेगा अ पातिदांत की हर प्रकार की वस्तुए और भहमुल्य काठ और पीतल और लोहे और संग मरमर की सब भांती की वस्तुए और दालचीनी मसाले धूप इत्र लोबान मदीरा तेल मैदा गेहू गाई बैल भेड बक्रिया घोडे रत और दास और मनुश्यों के प्राण अब तेर पी न मिलेंगी इन वस्तुए के व्यापारी जो उसके द्वारा धनवान हो गए थे उसकी पीडा के डर के मारे दूर खड़े होंगे और रोते और कलबते हुए कहेंगे हाई हाई ये बड़ा नगर जो मलमल और बैंजनी और लाल रंके कपड़े पहिनया था और सोने और र से कमाते हैं सब दूर खड़े हुए नहे मिया पांच अध्या एक से उन्नीस तक तब लोग और उनकी स्थ्रियों की और से उनके भाई यहुदियों के व्रुद बड़ी चिलाहट मची कुछ तो कहते थे हम अपने बेटे बेटियों समित बहुत प्राणी है इसलिए हमें अ अपने अपने खेतों दाख की बारियों और घरों को महंगी के कारण बंधक रखते हैं कि हमें अन्न मिले फिर कुछ यह कहते थे हमने राजा के कर के लिए अपने अपने खेतों और दाख की बारियों पर रुप्या उधार लिया परन्तु हमारा और हमारे भाईयों का शरीर और हमारे और उनके बच्चे एक ही समान है तो भी हम अपने बेटे बेटियों को दास बनाते हैं वरन हमारी कोई-कोई बेटी दासी भी हो चुकी है और हमारा कुछ बस नहीं चलता क्योंकि हमारे खेत और दाक की बारिया दूसरों के हाथ पड़ी है ये चिला हट और ये बाते सुनकर मैं बहुत क्रोधित हुआ तब अपने मन में सोच विचार करके मैंने रईसों और हाकिमों को गुड़क कर कहा तुम अपने अपने भाई से ब्याज लेते हो तब मैंने उनके विरुद एक बड़ी सभा की और मैंने उनसे कहा हम लोगों ने तो अपनी शक्ती भर अपने यहुदी भाईयों को जो अन्य जातियों के हाथ बिक गए थे दाम दे कर छुडाया है फिर क्या तुम अपने भाईयों को बेचोगे क्या वे हमारे हाथ बिकेंगे तब वे चुप रहे और कुछ न कह सके फिर मैं कहता गया जो काम तुम करते हो वो अच्छा नहीं है क्या तुमको इस कारण हमारे परमेश्वर का भय मान कर चलना न चाहिए कि हमारे शद्रू जो अन्य जाती है वे हमारी नाम दराई न करे मैं भी और मेरे भाई और सेवक उनको रुप्या और अनाज उधार देते हैं पर तो हम इसका ब्याज छोड़ दे आज ही उनको उनके खेत और दाख और जैतुन की बारिया और घर फेर दो और जो रुप्या अन्न नया दाख मदू और टटका तेल तुम उनसे ले लेते हो उसका सौवा भाग फेर दो उन्होंने कहा हम उन्हें फेर देंगे और उनसे कुछ न लेंगे जैसा तो कहता है वैसा ही हम करेंगे तब मैंने याजकों को बुला कर उन लोगों को ये शपत खिलाई की वे इसी वचन के अनुसार करेंगे फिर मैंने अपने कपडे की चोर जाड कर कहा इस रीती से जो कोई इस वचन को पूरा न करे उसको परमेश्वर जाड कर उसका घर और कमाई उससे छुडाए और इसी रीती से वो जाडा जाए और चुच्चा हो जाए तब सारी सभा ने आमिन और यहवा की स्तूती की तब लोगों ने इस वचन के अनुसार काम किया फिर जब से मैं यहुदा देश में उनका अधिपती टहराया गया अर्थात राजा अर्थशक्तर के 20 वे वर्ष से ले उसके 32 वर्ष तक 12 वर्ष मैं और मेरे भाईयों ने अधिपती के हक का भोजन नहीं खाया परंतु पिछले अधिपती जो मुझसे पहले थे वे प्रजा पर भार डालते थे और उनसे रोटी और दाखमदू और इसके साथ 40 चेखेल चांदी लेते थे वर्ष उनके सेवक भी प्रजा के ऊपर अधिकार जताते थे परंतो मैं ऐसा नहीं करता था क्योंकि मैं होबा का भई मानता था फिर मैं शहरपना के काम में लिप्टा रहा और हम लोगों ने कुछ भूमी मोल न ली और मेरे सब सेवक काम करने के लिए वहां इखटे रहते थे फिर मेरी मेज पर खाने वाले 150 यहूदी और हाकिम और वे भी थे जो चारो और के अन्यजातियों में से हमारे पास आये थे जो प्रति दिन के लिए तयार किया जाता था वो एक बैल छे अच्छी अच्छी भेड़े या बक्रिया थी और मेरे लिए चड़िये भी तयार की जाती थी दस-दस दिन के बाद भांती-भांती का बहुत दाखमदू भी तयार किया जाता था तो भी मैंने अधिपती के हक का भोजन नहीं लिया क्योंकि काम का बार प्रजा परभारी था हे मेरे परमेश्वर जो कुछ मैंने इस प्रजा के लिए किया है उसे तु मेरे हित के लिए स्मरंड रख नहीं मिया छे अध्या एक से उन्नीस तक जो संभलत तोभिया और अर्बी गेशेम और हमारे अन्य शद्रू को ये समाचार मिला कि मैं शहरपना को बनवा चुका और यद्यपी उस समय तक भी मैं फाटकों में पल्ले न लगा चुका था तो भी शहरपना में कोई दरार न रह गई थी तब संभलत और गेशेम ने मेरे पास यो कहला भेजा आ हम ओनों के मैदान के किसी गाओ में एक दूसरे से भेंट करे परन्तु वे मेरी हानी करने के मेरे इसे छोड़ कर तुम्हारे पास जाने से वह काम क्यों बंद रहे फिर उन्होंने चार बार मेरे पास वैसा ही बात कहला भेजी और मैंने उनको वैसा ही उत्तर दिया तब पांचवी बार संभलत ने अपने सेव को खुली हुई चिटी देकर मेरे पास भेजा जिसमें लिखाता जाती जाती के लोगों में ये कहा जाता है और गेशेम भी यही बात कहता है कि तुम्हारी और यहुदियों की मनसा बलवा करने की है और इस कारण तो उस शहरपना को बनवाता है और तो इन बातों के अनुसार उनका राजा बनना चाहता है तुने यरुशले में साथ सम्मती करे तब मैंने उसके पास कहला भेजा जैसा तू कहता है वैसा तो कुछ भी नहीं हुआ तू ये बाते अपने मन से गड़ता है वे सब लोग ये सोचकर हमें डराना चाहते थे उनके हाथ ढीले पड़े और काम बंद हो जाए परन्तो अभे परमेश्वर तू घर में था उसने कहा आहम परमेश्वर के भवन अर्थात मंदीर के बीतर आपस में भेंट करे और मंदीर के द्वार बंद करे क्योंकि वे लोग तुझे घात करने आएंगे रात ही को वे तुझे घात करने आएंगे परन्तो मैंने कहा क्या मुझ जैसा मनुश्य भागे और मुझे जैसा कौन है जो अपना प्राण बचाने को मंदिर में घुसे मैं नहीं जाने का फिर मैंने जान लिया कि वह परमेश्वर का भेजा नहीं है परन्तु उसने हर बात ईश्वर का वचन कहे कर मेरी हाने के लिए कही क्योंकि तोबिया और संभलत ने उसे रुपया दे हे मेरे परमेश्वर तोबिया संभलत और नौादियाहद नभिया और अन्य जितने नभि मुझे डराना चाहते थे उन सब के ऐसे ऐसे कामों की सुधी रख एलूल महिने के पचीसवे दिन को अर्था बावन दिन के बीतर शहर पना बन गई जब हमारे सब शद्रों ने ये सुना तब हमारे चारों और रहने वाले सब अन्य जाती डर गए और बहुत लजजेत हुए क्योंकि उन्होंने जान लिया कि ये काम हमारे परमिश्वर की औ और से हुआ उन दिनों में भी यहूदी रईसों और तोबिया के बीच चिठी बहुत आया जाया करती थी क्योंकि वह आरह के पुत्र शकम्या का दामा था और उसके पुत्र यहो हानान ने बेरेक्या के पुत्र मशुलाम की बेटी से विवा कर लिया था इस कारण बहुत से यहुदी उसका पक्ष करने के शपत खाये हुए थे वे मेरे सुनते उसके भले कामों की चर्चा किया करते और मेरी बातों भी उसको सुनाया करते थे तो भी हम मुझे डराने के लिए चिट्टिया भेजा करता था नहीमिया साथ अध्या एक से तीन तक जब शहरपना बन गई और मैंने उसके फाटक खड़े किये और द्वार पाल और गवईये और लेविये लोक तहराए गए तब मैंने अपने भाई हनानी और राजगड के हाकिम हननिया को यरुशलेम का अधिकारी तहराया क्योंकि यह सच्चा पुरुश और भहुतेरे से अधिक परमेश्वर का भाई मानने वाला था मैंने उनसे का जब तक धूप कड़ी न हो तब तक यरुशलेम के फाटक न खोले जाए और जब पहरुए पहरा देते रहे तब ही फाटक बंद किये जाए और भेंडे लगाये जाए फिर यरुशलेम के निवासियों में से तू रखवाले टहरा जो अपना अपना पहरा अपने अपने घर के सामने दिया करे